Hello everyone, welcome back to channel. So यार अभी अभी यहाँ पे Delhi University ने अपना फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस का जो डॉक्यूमेंट है वो रिलीज़ कर दिया है एंड बेसिकली ये यहाँ पे 2024 एंड 25 बैच के लिए होने वाला है। सो बेसिकली इसके अंदर है क्या ये मैं तुम लोगों को बता देता हूँ। एंड फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में यहाँ पे कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि यहाँ पे सभी लोगों के बीच में कॉमन रहते हैं एंड Delhi University ने उसका खुद ही से आंसर किया हुआ है। एंड अगर तुम लोग चेक करोगे तो यार ये जो पीडीएफ है ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, लाइक आठ पेज की तुम लोग को पीडीएफ देखने के लिए मिलेगी जिसके अंदर यहाँ पे तुम लोग को काफ़ी सारे क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। अब ये तुम लोग को पीडीएफ मिलेगी कहाँ पे, ये तुम लोगों को मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, लिंक तुम लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो वहाँ से जाके तुम लोग चेकआउट कर सकते हो। डायरेक्टली तुम लोगों को वहाँ पे पीडीएफ देखने के लिए मिल जाएगी, तो तुम लोग ये डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। अब इसके अंदर Delhi University ने यहाँ पे कुछ क्वेश्चन लिख रखे हैं। लाइक सबसे पहला अगर क्वेश्चन तुम लोग देखोगे तो किसी ने ये पूछा है कि यार वो Delhi University से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो कहाँ पे चेक कर सकता है। सो अगर तुम लोग देखोगे तो उन्होंने आंसर भी दिया है कि वो लोग अपनी यहाँ पे जो वेबसाइट है उसके ऊपर देख सकते हैं। इसी के साथ साथ तुम लोगों को यहाँ पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस देखने के लिए मिल जाएंगे जिनके आंसर यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली ने खुद दे रखे हैं। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी है कि कौन-कौन से हमें जो सब्जेक्ट्स है उसमें अपीयर करना चाहिए CUET 2024 के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये डाउट है कि भाई यहाँ पे हम लोग कौन-कौन से सब्जेक्ट चूज़ करें। तो यहाँ पे खुद Delhi University ने लिख रखा है it depends on the program you wish to apply for at the Delhi University. मतलब कि तुम लोगों को जो भी यहाँ पे कोर्स चाहिए उसके हिसाब से अलग करेगा डिपेंड, क्योंकि बी एम एस में यहाँ पे तुम लोगों को math English plus G T चाहिए होती है, बी कॉम ऑनर्स में तुम लोगों को यहाँ पे मैथ या अकाउंट्स, इसके साथ साथ दो डोमेन और एक लैंग्वेज चाहिए होती है। एंड ऐसी सभी कोर्सेज की यहाँ पे अलग एलिजिबिलिटी है। इसी के साथ साथ यहाँ पे एक चीज़ ज़रूरी है कि तुम लोगों ने वो जो सब्जेक्ट है वो क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होना चाहिए। एंड इसी के साथ साथ एक और क्वेश्चन यहाँ पे ये भी था कि क्या यहाँ पे हम लोग जो है वो यहाँ पे Delhi University के लिए कोई ऐसा सब्जेक्ट भी दे सकते हैं CUET के अंदर जो हमने क्लास ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा, क्योंकि हमारे पास एलिजिबिलिटी तो मीट हो नहीं रही। मान लो मैं कॉमर्स डोमेन से था एंड मेरे पास कॉमर्स विदाउट मैथ थी, बट मेरे को यहाँ पे बी एम एस करनी है तो मेरे को यहाँ पे मैथ भी लेनी है, तो इसलिए मैं यहाँ पे CUET में क्या दे सकता हूँ मैथ का एग्जाम, बट मेरे पास यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ में तो मैथ थी नहीं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। यहाँ पे Delhi University ने साफ साफ लिखा है for admission to all under graduate programs at the University of Delhi candidate must compulsorily appear in those papers in CUET UG 2024। और वो जो पेपर है वो यहाँ पे पास्ड होना चाहिए, मतलब कि तुम लोगों की उस जो सब्जेक्ट है उसमें कंपार्टमेंट भी नहीं होनी चाहिए। एंड ऐसी यहाँ पे तुम लोगों को बहुत सारे क्वेश्चंस देखने के लिए मिल जाएंगे, लाइक लिटरली बहुत सारे क्वेश्चन हैं। तुम्हारे जितने भी डाउट है ना वो यहाँ पे खुद Delhi University ने ही यहाँ पे सॉल्व कर दिए, तो ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात हो जाती है। एंड ये जो पीडीएफ है तुम लोगों को टेलीग्राम चैनल पे देखने के लिए मिल जाएगी, तो वहाँ से जल्दी से तुम लोग चेकआउट कर सकते हो। अगर तुम लोग को ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।